रिया ने सुशान के और अपनी जो चैट शेयर की थी वो फेक थी क्या एक फैन ने एनलिसिस किया है और उन्होंने इस एनलिसिस के बात जो है इस बात का दावा किया है कि यह जो चैट है यह पूरी की पूरी फेक है कैसे मैं ही नकुमावत फिल्मिंडू पाप को बताऊंगी दरसल यह अधर एक PSRM ही है उन्होंने यह किया है Chat 1 Real release mistakes in the format Chat 2 I recreated exactly same chat Now would it look like if it was real Why she is creating fake chats What is she trying to prove by Creating the fake chats And even she can't create fake chats In correct format तो यह है Chat 1 और यह है Chat 2 अब मैं आपको बताती हूं जब आप देखेंगे जब आप किसी को chat पे message भेजते है तो यह जो tail होती है चैट के पीछे की वो नीचे नहीं होती उपर होती है जैसा कि इन्होंने करके दिखाया है कि देखें चैट भेजी tail उपर आई लेकिन जब यह chat create की गई तो चैट की tail जो है वो नीचे थी जो possible नहीं है और इसी बात को जब आप अपनी भी चैट देखेंगे तो उसमें यह बात आपको समझ में आएगी कि जो chat tail है वो उपर होती है नीचे नहीं यह गलत वाला format है और यह जो है यह right वाला green वाला format जो है जो green circle के हुआ है यह right format है कि tail जो है वो उपर आनी चाहिए नीचे नहीं और इस तरह से उन्होंने क्या यह chat fake create की है क्योंकि जब original chat होती है आप भी देखेंगे अगर मेरा भी अपनी team के साथ chat चल रहा है मैंने अगर उनको भीजा तो यह जो tail आया यह उनका उपर आया और जब मैंने भीजा तो यह उपर आया यह देखेंगे नीचे tail नहीं आता है और इसी बात को जो है उन्होंने भी create करके कहा है कि यह जो है पूरी की पूरी fake chat है यह इस chat tail से clear हो सकती है तो इस तरह से एक fan ने analysis किया है जिसके बाद यह सारी बात सामने आई है कि क्या वाकई में यह chat जो है fake है वैसे भी इसमें कोई date नहीं है और जैसा के इश्करन ने कहा था कि अगर उन्होंने fake chat create की है तो उसका खाम्याज़ा उन्हें भुगतना पढ़ सकता है